दोस्तों, अगर आपको भी इंग्लिश के कारण अच्छी जॉब और कंपटीशन एग्जाम नहीं हो पा रहा है तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ऑनलाइन इंग्लिश क्लास को जरूर ज्वाइन कर लें। दोस्तों, आपको पहले दिन से इंग्लिश में इम्प्रूव होता नजर आएगा। तो दोस्तों, आज का वर्ड ऑफ डे है Room. दोस्तों, Room का hindi मतलब होता है कमरा। तो दोस्तों, Room के दो ऐसे एग्जाम्पल समझते हैं जो बार बार डेली यूज में आता है। दोस्तों, फर्स्ट एग्जाम्पल इस प्रकार है, There is no room for sentiment in business. दोस्तों, जिसका hindi मतलब हुआ व्यापार में भावनाओं के लिए कोई जगह नहीं है। दोस्तों, सेकेंड एग्जाम्पल इस प्रकार है, We needed some fresh air in this stuffy room. दोस्तों, जिसका hindi मतलब हुआ हमें इस भरे हुए कमरे में कुछ ताज़ी हवा चाहिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो को तो यहीं समाप्त करते हैं, परंतु आप अपने मम्मी पापा का ख्याल जरूर रखें और ज़्यादा से ज़्यादा खुश रहने का तरीका खोजें। धन्यवाद दोस्तों।